नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का आज की इस बड़ी खबर में। बड़ी खबर की शुरुआत हम कर रहे हैं उपराष्ट्रपति के चुनाव को लेकर। जी हां, देश में जल्दी राष्ट्रपति चुनाव होने वाले हैं, उपराष्ट्रपति के भी चुनाव होने वाले हैं और फिलहाल हम बात करेंगे उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू का। उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू जिनका कार्यकाल जल्दी समाप्त होने वाला है और उनका कार्यकाल समाप्त होने से पहले बीजेपी कई नामों पर मंथन कर रही है कि किसे उपराष्ट्रपति पद पर बिठाया जाना चाहिए। हालांकि एक रिपोर्ट आपको दिखाएंगे कि कब उपराष्ट्रपति का चुनाव होने वाला है और किन-किन नामों की चर्चा हो रही है, लेकिन सीधे तौर पर यह देखिए कि उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए जहां बीजेपी कई नामों का मंथन कर रही तो वहीं विपक्ष में अभी खामोशी पड़ी है। विपक्ष की तरफ से अगर बात करें तो फिलहाल कुछ कहा नहीं जा रहा, लेकिन उपराष्ट्रपति पद के लिए जिस तरह से बीजेपी कई नामों की चर्चा कर रही है, अब देखना होगा कि किसका नाम फाइनल किया जाता है। लेकिन कहीं ना कहीं बीजेपी बहुत बड़ा दांव खेल रही है। राष्ट्रपति चुनाव से पहले draupadi murmu को लेकर दांव खेल दिया। इसके अलावा अगर बात करें उपराष्ट्रपति चुनाव से पहले बहुत बड़ी सियासी रणनीति बनाती नजर आ रही है। तो सीधे तौर पर हम देख रहे हैं कि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों चुनाव बीजेपी के लिए बहुत मायने रखता है। उपराष्ट्रपति चुनाव से पहले क्या कुछ रणनीतियां बीजेपी की तरफ से बनाई जा रही हैं और किन नामों पर चर्चा चल रही है, ध्यान से देखिए रिपोर्ट। छह तारीख को उपराष्ट्रपति पद के चुनाव होने वाले हैं। देश के मौजूदा उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू का कार्यकाल 11 अगस्त को समाप्त हो रहा है। ऐसे में हर किसी की नजर राष्ट्रपति चुनाव के साथ-साथ उपराष्ट्रपति चुनाव पर भी टिक गई है। दरअसल राष्ट्रपति पद का चुनाव 18 जुलाई को होगा और 21 जुलाई को नतीजे आएंगे। हालांकि अगर उपराष्ट्रपति पद के चुनाव की बात करें तो 6 तारीख को चुनाव होंगे। उम्मीद है कि राष्ट्रपति चुनाव के ठीक बाद उपराष्ट्रपति चुनाव की प्रक्रिया भी शुरू हो जाए। यही वजह है कि राजनीतिक दलों में उपराष्ट्रपति पद के उम्मीदवार को लेकर मंथन शुरू हो गया। भाजपा के दिग्गज नेता इसकी तैयारी में जुट गए हैं। हालांकि देखा जा रहा है कि बीजेपी कई नामों पर बड़ा दांव खेल सकती है। उपराष्ट्रपति का चुनाव संसद के दोनों सदनों के सदस्यों से मिलकर बनने वाले निर्वाचक मंडल यानी कि इलेक्ट्रॉल कॉलेज के जरिए अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति से होता है। संसद के दोनों सदनों के सदस्य इसमें हिस्सा लेते हैं। राष्ट्रपति चुनाव में निर्वाचित सांसदों के साथ-साथ विधायक भी मतदान करते हैं, लेकिन उपराष्ट्रपति चुनाव में केवल लोकसभा और राज्यसभा के सांसद ही वोट डाल सकते हैं। राष्ट्रपति चुनाव में मनोनीत सांसद वोट नहीं डाल सकते हैं, लेकिन उपराष्ट्रपति चुनाव में ऐसा नहीं है। उपराष्ट्रपति चुनाव में ऐसे सदस्य भी वोट कर सकते हैं। इस तरह से देखा जाए तो उपराष्ट्रपति चुनाव में दोनों सदनों के 790 निर्वाचक हिस्सा लेते हैं। इसमें राज्यसभा के चुने हुए 233 सदस्य और 12 मनोनीत सदस्यों के अलावा लोकसभा के पाँच चुने हुए सदस्य और दो मनोनीत लोकसभा सदस्य वोट करते हैं। इस तरह इनकी कुल संख्या 790 हो जाती है। कौन लड़ सकता है राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति का चुनाव, ये भी देखिए। भारत का नागरिक हो, 35 साल वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, वो राज्यसभा के लिए चुने जाने की योग्यता को पूरा करता हो, उसे उस राज्य या संघ राज्य क्षेत्र में संसदीय निर्वाचन क्षेत्र का मतदाता होना चाहिए। कोई व्यक्ति जो भारत सरकार के या किसी राज्य सरकार के अधीन या किसी अधीनस्थ स्थानीय प्राधिकरण के अधीन कोई लाभ का पद धारण करता है, वह इसका पात्र नहीं हो सकता। उम्मीदवार संसद के किसी सदन का या किसी राज्य के विधानमंडल के किसी सदन का सदस्य नहीं होना चाहिए। अगर वह किसी सदन का सदस्य है तो उसे उपराष्ट्रपति चुने जाने के बाद अपनी सदस्यता छोड़नी पड़ेगी। चुनाव में खड़े होने के लिए किसी भी व्यक्ति को कम से कम 20 संसद सदस्यों को प्रस्तावक और कम से कम 20 संसद सदस्यों को समर्थक के रूप में नामित करना होता है। उपराष्ट्रपति का प्रत्याशी बनने के लिए पंद्रह हजार रुपए की जमानत राशि जमा करनी होती है। नामांकन के बाद निर्वाचन अधिकारी नामांकन पत्रों की जांच करता है और योग्य उम्मीदवारों के नाम पर नाम बैलेट से शामिल किए जाते हैं। हालांकि भाजपा की प्लानिंग की अगर बात कर रहे हैं तो भाजपा बहुत सोच समझकर कई नामों की चर्चा कर रही है। माना जा रहा है कि राजनीतिक विज्ञान के प्रोफेसर के अलावा कई और जो जाति के समुदाय के लोग हैं उन्हें उपराष्ट्रपति पद के लिए खड़ा किया जा सकता है। हालांकि बीजेपी की तरफ से अगर देखा जाए तो महिला कार्ड खेलने के साथ साथ दलित और आदिवासी कार्ड भी यहां पर खेल सकती है। आज तक ये देखा गया है कि देश में कोई भी महिला उपराष्ट्रपति के पद तक नहीं पहुंच पाए। ऐसे में पूर्व केंद्रीय मंत्री और मध्य प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती, मणिपुर की पूर्व राज्यपाल नजमा हेपतुल्ला, गुजरात की पूर्व मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश की मौजूदा राज्यपाल आनंदीबेन पटेल के नाम पर चर्चा चल रही है। उमा भारती का असर मध्य प्रदेश के अलावा उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड में भी अच्छा खासा देखने को मिलता है। वहीं नजमा देश के पहले शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आजाद की नातिन है। वह काफी समय तक कांग्रेस में नहीं है। नजमा का नाम आगे करने पर भाजपा को दो फायदे हो सकते हैं। पहला यह कि वो मुस्लिम है, दूसरा यह कि वो महिला है। इसी तरह आनंदीबेन पटेल का नाम भी चर्चा में है। तो सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि चुनाव से पहले जिस तरह की रणनीति बनाई जा रही है वो बहुत बड़े हद तक कामयाब हो सकती है। हाँ,
तो देखा आपने हमारी एक खास रिपोर्ट जिसमें देखिए सीधे सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि कहीं ना कहीं आज जो स्थिति बनी हुई है वो बहुत बड़े हद तक ये बता रही है कि बीजेपी चाहती है कि राष्ट्रपति का उम्मीदवार भी उनका सही और सही जगह सेट बैठ जाए, उपराष्ट्रपति के लिए जिस नाम को आगे बढ़ाएं वो भी सही जगह सेट बैठ जाए। हालांकि बीजेपी जितना सोच रही है उसके मुकाबले विपक्ष उतना नहीं सोच पाएगी या उतना नहीं सोच पाएगी, क्योंकि सीधे तौर पर हम देख रहे हैं कि बीजेपी जहां से सोचना शुरू कर देती है वहां पर विपक्ष की सोच खत्म हो जाती है। तो कई नामों की चर्चा तो चल रही है, लेकिन उपराष्ट्रपति के लिए भी एक ऐसा कैंडिडेट बीजेपी चुनेगी जो विपक्ष उसका विरोध नहीं कर पाएगा। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।